हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं magnet brains hindi medium में। तो हम आज लास्ट क्लास को कंटिन्यू करेंगे और पहले समझेंगे कि लास्ट क्लास में हमने क्या क्या पढ़ा था। तो लास्ट क्लास में हमने सांख्यिकी के बारे में पढ़ा था कि सांख्यिकी होती क्या है, और उसके बाद मेनली हमने माध्य के बारे में पढ़ा था कि माध्य कैसे निकाले जाते हैं, उनके अलग अलग विधियां देखी थी जो कि प्रत्यक्ष विधि थी, कल्पित विधि थी और पग विचलन विधि थी। ये तीनों विधियों को हमने पढ़ा था कि इन तीनों विधियों से क्वेश्चन कैसे सॉल्व किए जाते हैं। ठीक है, अब उसी पे आधारित आज हम प्रश्नावली 14.1 को कंप्लीट करेंगे। ठीक है, चलो भाई, अब इसमें आते हैं सबसे पहले पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन ये कहना क्या चाहता है, तो पहले क्वेश्चन में देख लेते हैं। तो इसमें कह रहा है कि विद्यार्थी के एक समूह द्वारा अपने पर्यावरण संचेतना अभियान के अंतर्गत एक सर्वेक्षण किया गया। मतलब उसने उन्होंने एक सर्वेक्षण किया भाई कि भाई उनके मोहल्लों में कैसे पेड़ वेड़ लगे हुए हैं, उसके बारे में क्या कह रहा है, जिसमें उन्होंने एक मोहल्ले के 20 घरों में लगे हुए पौधों से संबंधित निम्नलिखित आंकड़े एकत्रित किए। भाई उन्होंने इन्फॉर्मेशन कलेक्ट किया कैसा कि भाई अपने अड़ोस पड़ोस के 20 घर देखें और 20 घर में जाके उन्होंने देखा भाई किसके घर में कितने पेड़ लगे हुए हैं, ये चीज़ देख लिया। ठीक है भाई, उसके बाद प्रति घर माध्य पौधों की संख्या ज्ञात करें, मतलब क्या है, पौधों की संख्या जो है उसका माध्य ज्ञात करना है। ठीक है, चलो भाई, अब डाटा ये दे रखा है कि पौधों की संख्या 0 से 2 पौधे, मतलब ऐसे घर जिनके घर पे 0 से 2 के बीच में पौधे थे। ठीक है, वो एक ही घर था जिसमें 0 से 2 के बीच में पौधे थे। दो ऐसे घर निकले जिसमें 2 से 4 के बीच के पौधे थे। एक ऐसा घर था जिसमें 4 से 6 के बीच में जितना संख्या थी वो वो पौधे थे, यानी 4 भी हो सकता है, 5 भी हो सकता है, 6 नहीं लेंगे, 6 अगले वाले में चला जाएगा। ठीक है, 6 से 8 वाले पौधे वाले पाँच बच्चे, पाँच घर थे। 6 घर ऐसे थे जिसमें 8 से 10 पौधे लगे हुए थे। दो घर ऐसे थे जिसमें 10 से 12 पौधे थे और 3 घर ऐसे थे जिसमें 12 से 14 पौधे थे। इस तरह से उन्होंने डाटा कलेक्ट किया और उसको लिख के ऐसे दे दिया। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें इसका माध्य निकालना है। और कैसे कह रखा है <coughs> माध्य ज्ञात करने के लिए अपने किसी आपने किस विधि का प्रयोग किया और क्यों। अब ये भी देख लेते हैं भाई, माध्य ज्ञात करने के लिए हमने कौन सी विधि लगाई इसके अंदर। ठीक है, देखते हैं भाई क्वेश्चन में, पहले इसका टेबल मैं बना देता हूँ, उसके बाद देखते हैं कौन सी विधि लगाएंगे। ठीक है, तो यहाँ हम देख सकते हैं, पहले एक टेबल बना लेते हैं, देख लेते हैं, उसकी जरूरत पड़ेगी तो आखिरी में भी कर लेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देख लेते हैं क्या क्या चीज़ देखा। देखो पौधों की संख्या मतलब क्या है, ये वर्ग अंतराल है, तो वर्ग अंतराल को क्या कहते हैं हम, इसको कहते हैं सी आई। ठीक है, घरों की संख्या, ये संख्या दे रखी है, उसको हम क्या कहते हैं, एफ आई कहते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा एफ आई। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर लिख लेते हैं, पहला हो जाएगा सी आई, पहला हो जाएगा सी आई और दूसरा हो जाएगा एफ आई, ठीक है। सी आई में क्या है, जीरो से दो से लेकर चौदह तक जा रखा है, मतलब मैं इसमें लिख लेता हूँ जीरो से दो, दो से चार, चार से छः, छः से आठ, आठ से दस, दस से बारह और बारह से चौदह, ठीक है। ये चीज़ हमारे पास आ गई है, ठीक है भाई। उसके बाद क्या दे रखा है हमें, उसके बाद एक दो एक पाँच छः, एक दो एक पाँच छः और उसके बाद है दो तीन, ठीक है भाई, हम ये भी लिख देते हैं दो तीन, ये एफ आई आ गया। इसके बाद हम यहाँ से ये बना सकते हैं, इस तरह से लाइन खींच दी मैंने, ये तो सी आई और एफ आई आ गया, ओके। अब यहाँ पर देखो ये जो डाटा आपको दे रखा है, क्या ये बहुत बड़े बड़े डाटा हैं? तो नहीं, बड़े तो नहीं है, छोटे ही हैं, काम चल जाएगा। यानी हम इसमें प्रत्यक्ष विधि लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका जो डाटा दिया हुआ है वो बड़ी बड़ी संख्या नहीं है, छोटी संख्या, तो हम काम चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलो तो ये <coughs> यहाँ पर हम क्या करते हैं, तो यहाँ पर हम ले लेते हैं भाई, निकालेंगे यहाँ पर एक्स आई निकालेंगे, ठीक है, यानी वर्ग चिन्ह निकालेंगे। और वो कैसे निकाल सकते हैं, वो निकालेंगे हम यहाँ पर जीरो और दो को जोड़ेंगे, और दो को जोड़ने से क्या हो जाएगा, जीरो और दो, वर्ग चिन्ह हम कैसे निकालते हैं, जीरो और दो को जोड़ा और बटे में दो, ये हो क्या आपका एक आ जाएगा, ये आपका वर्ग चिन्ह आ जाएगा, ठीक है। चलो भाई ठीक है, तो यानी हम इसके बीच के, इसके बीच का नंबर एक लिखेंगे, इसके बीच का नंबर क्या होगा, चार दो जोड़ा छः, छः बटे दो तीन, मतलब तीन आ गया। अब हमें मालूम है दो का अंतर, तो इसमें भी दो दो के अंतर पर लिख देते हैं, तो एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह, ये लिख दिया हमने। उसके बाद सीधे निकालेंगे क्या, एफ आई और एक्स आई, क्योंकि प्रत्यक्ष विधि का फॉर्मूला क्या था, उसका फॉर्मूला था हमारे पास sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई, यही था। तो ये समझ में आ गया हम क्यों प्रत्यक्ष विधि लगा रहे हैं, वो इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि नंबर्स छोटे हैं, काम चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इसमें हम और विधि से भी कर सकते थे, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं कि और उसे नहीं कर सकते, कर हम सबसे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ये छोटा फॉर्मूला है तो छोटे से ही हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर देखते हैं भाई एफ आई एक्स आई का है, मतलब एक एकम एक आ गया, दो तिया छः आ गया, पाँच एकम पाँच आ गया, सात पंचे पैंतीस आ गया, छः निम चौवन आ गया, और ग्यारह दूनी बाईस आ गया, और तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस आ गया, ये चीज़ आ गया, ठीक है। अब इसको फाइनली हम आराम से जोड़ सकते हैं, कोई बड़ी कैलकुलेशन नहीं थी, इसलिए हमने इसी विधि से काम चला लिया। अब यहाँ पर क्या है, सिग्मा एफ आई और एक्स आई की बात करते हैं, तो इसको अगर जोड़ेंगे तो जोड़ेंगे तो क्या आएगा ये, तो यहाँ पर नौ दो ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस, बीस पाँच पच्चीस, पच्चीस और एक छब्बीस, छब्बीस और छः बत्तीस का दो हासिल तीन, तीन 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 छः, छः पाँच ग्यारह और ग्यारह और पाँच सोलह, यानी एक सौ बासठ आ गया, ठीक है, एक सौ बासठ आ गया। एफ आई की बात करें तो एफ आई को इसने जोड़ के लिखा हुआ है बीस घर है, तो इनका इनका जोड़ दे रखा है कितना, बीस है, बाकी आप जोड़ लोगे तब भी बीस आएगा। देख लेते हैं हम कितना आ रहा है, दो तीन चार चार पाँच चार नौ, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह और पाँच बीस आ रहा है। यानी हम कह सकते हैं सिग्मा एफ आई कितना है, बीस दे रखा है। अब इसको हम डायरेक्टली सॉल्व कर लेते हैं तो क्या कितना आ रहा है, तो एक सौ बासठ बटे में बीस आ गया, ये माध्य आ रहा है। और इसको जैसे ही आपने काटा तो ये कितना आ रहा है, दो अट्ठे सोलह, आठ पॉइंट एक आ रहा है। यानी अब हम यहाँ पर कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं भाई, कि एक घर में, हर एक घर में, जैसे इसका एवरेज जो माध्य निकाल रहे हैं, मतलब एक तरह का एवरेज है, और माध्य कितना आ रहा है कि भाई प्रत्येक घर में कम से कम आठ पौधे तो हैं, आठ पॉइंट एक पौधे हैं, इस अनुसार हमने निकाल दिया। ठीक है, चलो भाई ये हमारा माध्य निकल चुका है, ये हमारा पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। उसके बाद हम आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन क्या दे रखा है, तो किसी फैक्ट्री के पचास श्रमिक के दैनिक मजदूरी के निम्नलिखित बंटन पर विचार कीजिए। भाई पचास मजदूर हैं, फैक्ट्री हैं में काम कर रहे हैं, अब उसकी मजदूरी के अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं भाई कितनी मजदूरी है। तो यहाँ देख रहे हैं भाई दैनिक मजदूरी रुपए में, मतलब उनको कितने कितने रुपए मिल रहे हैं। भाई सब मजदूर हैं उनके अलग अलग रेट होंगे, कोई अच्छा मजदूर है, कोई स्टार्टअप कर रहा है, कोई कम है, भाई स्टार्टिंग में रेट कम मिल रहा है, तो इस हिसाब से देख लेते हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं भाई पहला जो ये मजदूर, कुछ मजदूर हैं जो 500 से 520 रुपये के बीच में उन्हें मिलता है पर डे का, ठीक है। तो वो 12 ऐसे मजदूर हैं जिनको 500 से 520 रुपये मिलते हैं। चौदह ऐसे मजदूर हैं जिसका 520 से 540 मिल रहे हैं, पाँच सौ चालीस से 560 आठ मजदूर हैं, 560 से 580 छः हैं और 580 से 610 हैं। इस तरह से चीज़ें आपको दे रखी है, ठीक है। अब इसने कहा है उपयुक्त विधि का प्रयोग करते हुए इस फैक्ट्री के श्रमिकों का माध्य दैनिक मजदूरी ज्ञात कीजिए, मतलब इसका माध्य निकालना है। फिर से हमारे पास क्या है, ये क्या है, ये हमें वर्ग अंतराल दे रखा है, मतलब हम इसको कहेंगे सी आई, ये संख्या दे रखी है मतलब इसको कहेंगे एफ आई, ठीक है। अब इसी को हम आगे लिख लेते हैं। आगे कैसे लिखेंगे यहाँ पर, इसको मैं इरेज कर देता हूँ। यहाँ पर हमने इसको खींच दिया, ठीक है। और इसके बाद हमें यहाँ के दे रखा है, इसमें सी आई और एफ आई ले लेंगे, मतलब यहाँ के अकॉर्डिंग हम लिख सकते हैं ये है सी आई और ये एफ आई कर दिया हमने, ठीक है। चलो भाई उसके बाद हम लिखेंगे इसमें 500 से 520, इस तरह से हम लिखा हुआ है वर्ग अंतराल, तो इसमें हम लिख देते हैं 500 से है 520, अगला है 520 से 540, फिर है 540 से 560, फिर 560 से 580 और फिर 580 से छः सौ, ये जा रहा है हमारे पास। एफ आई की बात करें तो एफ आई में क्या क्या दे रखा है, बारह चौदह आठ छः दस, यही है। तो हम इसको लिख सकते हैं बारह चौदह आठ छः और दस, ये चीज़ें हो गई। तो इसमें हम एक लाइन खींच देते हैं, ये यहाँ पर ये आ गया, ठीक है भाई। अब देखो इसके बाद क्या करेंगे हम, इस हमें इसका निकालना है माध्य। तो माध्य निकालने के लिए पहला काम है एक्स आई निकालना। एक्स आई मतलब वर्ग चिन्ह निकालना। तो वर्ग चिन्ह कैसे निकालते हैं एक्स आई, तो इन दोनों को जोड़ा बटे में दो। अब इसमें या फिर कहें इन दोनों के बीच की संख्या 500 और 520 के बीच में क्या आता है, तो 510 आ जाएगा। तो हम इसको लिख देंगे 510, या फिर आप चाहो दोनों को जोड़ के दो से भाग करोगे तब भी यही आएगा। अब यहाँ पर गैप कितने का है, डिफरेंस कितने का है, तो 20 20 का अंतर है। 20 का अंतर है तो इसमें 20 जोड़ते हुए चले जाओ, तो 510 में 20 जोड़ा 530, 550, 570 और 590, ठीक है, ये चीज़ हो जाएगा। चलो भाई ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं, देखो इसमें क्या करें, इसमें भी गुना करेंगे, थोड़ा सा बड़ा गुना हो जाएगा इसमें। तो हम क्या करते हैं, पग विचलन विधि पे आ जाते हैं। तो पग विचलन विधि का फॉर्मूला क्या था हमारे पास, तो वो था एक्स आई बराबर में ए प्लस में sigma F I U I बटे में सिग्मा एफ आई गुने में एच, यही फॉर्मूला था हमारे पास। भाई जहाँ तुम्हें दिखे थोड़ा सा बड़ा गुना हो रहा है, ठीक है, वहाँ आ जाओ सीधे पग विचलन विधि पे, बात खत्म, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा लग रहा था, हमने ये कर दिया। तो इसके अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, बीच वाले को मानेंगे ए, इसको मान लिया हमने ए, ये आया यू आई, ठीक है। अब इसके सामने लिखेंगे सीधे ज़ीरो, ऊपर माइनस एक माइनस दो, नीचे एक दो, ये आएगा। और ये आया कैसे था, तो 510 में से 550 गया, माइनस का 40 बचा, और उसके बटे में इसका अंतर आएगा जो कि 20 आएगा। भाई यू आई को कैसे निकालते थे, यू आई को निकालने का फॉर्मूला था हमारे पास एक्स आई माइनस में ए बटे में एच, यही था हमारे पास। एक्स आई अगर मैं ऊपर वाला ये निकालना चाहूँ तो क्या आ रहा है, इसके सामने एक्स आई 510 है, तो हम करेंगे 510 माइनस में ए हमने माना है 550 को, तो 550 लिखा, और बटे में कितना आ रहा है एच जो कि 20 है, यानी हम कह सकते हैं भाई माइनस चालीस बटे में बीस, और ये कट के कितना आएगा तो माइनस दो आएगा। इस तरह से माइनस दो लगा दिया। इसी तरह से आप सारे निकालोगे तो यही आएगा। और करना क्या है, ए के सामने ज़ीरो, ऊपर एक दो, नीचे एक दो तीन, इस तरह से ही चलता रहेगा, ठीक है। चलो इसको मैं इरेज कर देता हूँ क्योंकि इस कैलकुलेशन को करने की जरूरत नहीं, आप डायरेक्टली भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब क्वेश्चन में हमें चाहिए क्या, एफ आई यू आई चाहिए, यही है। तो भाई एफ आई को यू आई से गुना कर देते हैं, एफ आई को हमने यू आई से गुना कर दिया, तो बारह दूनी चौबीस मतलब माइनस चौबीस आ जाएगा। अब चौदह एकम चौदह माइनस चौदह आ जाएगा, आठ को जीरो से करेंगे ज़ीरो हो जाएगा, छः एकम छः आ जाएगा, और दस दूनी बीस आ जाएगा।
ये चीज़ हमारे पास आ गई, ठीक है। चलो भाई अब इसको देखते हैं भाई, इसका योग निकालते हैं क्योंकि योग चाहिए हमें, sigma F I U I निकालना है भाई, इसका योग निकालना है। योग कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका योग कितना आ रहा है, तो इसका योग है चौबीस और चौदह माइनस में अड़तीस आ रहा है, और इसकी बात करें तो ये कितना आ रहा है, छब्बीस आ रहा है। अब माइनस अड़तीस और छब्बीस कितना डिफरेंस है, तो माइनस बारह का, इसमें से इसको घटाओगे तो माइनस बारह ही आएगा, मतलब जोड़ोगे तो माइनस बारह ही आएगा। चलो भाई माइनस बारह मैंने लिख लिया, ठीक है। अब बात करते हैं एफ आई की, तो इसमें हम देखते हैं सिग्मा एफ आई, तो इसको जोड़ेंगे, जोड़ने पे कितना आ रहा है, तो इसमें देख सकते हैं बारह और आठ बीस और छः और चौदह बीस, बीस बीस चालीस दस पचास, इसको आप जोड़ लोगे पचास, ठीक है। आपको जोड़ने की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है, जोड़ने की प्रैक्टिस करोगे तभी आपके क्वेश्चन ये जल्दी जल्दी होंगे, ठीक है, जोड़ने की प्रैक्टिस करना है बिल्कुल। चलो अब यहाँ पर इसमें हम क्या करेंगे, फॉर्मूले में रख देते हैं। रखने में क्या, ए कितना माना था हमने, ए माना था पचास को, तो भाई ए पचास को माना था तो हम यहाँ पचास लिख सकते हैं प्लस में। उसके बाद क्या sigma F I U I वो कितना दे रखा है, माइनस बारह, तो हम यहाँ लिखेंगे कितना, माइनस बारह बटे में कितना आ रहा है पचास और गुने में एच, एच कितना था, तो एच है इसका अंतर, अंतर कितना है हमारे पास बीस, तो अंतर को हमने लिख दिया बीस यहाँ पे। अब यहाँ पर हम माध्य निकाल पा रहे हैं कैसे, जीरो से जीरो कट गया, बारह दूनी चौबीस आ गया और बटे में पाँच, ठीक है। इसको जैसे हम भाग करते हैं तो पाँच चौक बीस, चार पॉइंट आठ आ रहा है, ठीक है। इसको हम इरेज कर देते हैं, ये बस जस्ट समझाने के लिए था ये, ठीक है। अब इस पचास में से चार पॉइंट आठ को घटाएं तो कितना आ रहा है, ये आ रहा है पैंतालीस पॉइंट दो, पैंतालीस पॉइंट दो आ गया, ये आपका क्या आ गया, क्या माध्य आ गया, ठीक है। ये हमारा पैंतालीस पॉइंट दो आ गया, तो आप इसको नोट कर सकते हो। तो हमने यहाँ पे कौन सा किया, पग विचलन विधि यूज़ किया। क्यों किया, क्योंकि इसकी कैलकुलेशन बढ़ रही थी, ठीक है, इसमें जो गुणा करने का संख्या थी वो बड़ी बड़ी थी, इसलिए जहाँ आपको कैलकुलेशन ज़्यादा लगे वहाँ लगा दो पग विचलन विधि, कोई कैलकुलेशन बचेगी नहीं, आराम से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलो आप इसको नोट कर सकते हो। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन पे। हाँ भाई, तो अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, अगला क्वेश्चन निम्न निम्नलिखित बांटन के एक मोहल्ले के बच्चों के दौरान जेब खर्ची दर्शाता है। भाई ये जेब खर्ची कुछ दर्शा रहा है। माध्य जेब खर्ची अट्ठारह रुपये, मतलब इसका माध्य पहले से ही दे रखा है, कितना है वो, वो दे रखा है अट्ठारह रुपये, यानी हमें इसका माध्य दे रखा है अट्ठारह रुपये। चलो भाई अच्छी बात है। अब बोल रहा है इसमें एफ ज्ञात कीजिए, देख रहे हो यहाँ पर जो एफ था, बच्चों की संख्या थी, उसमें से एक एफ गायब है, इस एफ को निकालना है और माध्य हमें पहले से दे रखा है, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, ये हमें वर्ग अंतराल भी दे रखा है। चलो भाई तो हम क्या करते हैं, इसमें भी हम करते हैं, बनाते हैं टेबल।
यहाँ ये खींच दिया, ठीक है भाई, ये चीज़ हो गया हमारे पास। अब देखो ये क्या है, वर्ग अंतराल है, मतलब कि सी आई है, और ये क्या है, संख्या है, तो इसको एफ आई कहेंगे, ठीक है। तो इसको हम यहाँ लिख लेते हैं, ये भाई हमारा आ रहा है सी आई और ये आ रहा है एफ आई, ओके। चलो भाई, उसके बाद दिया देखा है ग्यारह से तेरह, तेरह से पंद्रह, इस तरह का सीरीज चल रहा है, और अभी कहाँ तक, पच्चीस तक। तो क्या आएगा, ग्यारह से तेरह, तेरह से पंद्रह, पंद्रह से सत्रह, सत्रह से उन्नीस, उन्नीस से इक्कीस, इक्कीस से तेईस और तेईस से पच्चीस, ये चीज़ हमारे पास आ गई, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया। उसके बाद एफ आई की बात करें तो कितना आ रहा है, सात छः नौ तेरह, कितना आ रहा है, सात छः नौ तेरह, एफ पाँच चार, ये आ रहा है एफ पाँच और चार, ये चीज़ आ गई हमारे पास, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया। उसके बाद हम निकालते हैं क्या, उसके बाद हम निकालते हैं एक्स आई निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें तो माध्य दे रखा है अठारह। अभी पहले एक्स आई निकालते हैं, फिर देखते हैं क्या करना है, कौन से मेथड से करना है। तो यहाँ मैंने एक्स आई निकाला, एक्स आई देखो सब में ही निकालना होगा, सब में ही एक्स आई निकालना है, तो एक्स आई तो पहले निकाल लेते हैं। इन दोनों को जोड़ा, चौबीस, चौबीस बटे दो बारह, या फिर कह सकते हो ग्यारह और तेरह के बीच में कौन सी संख्या है, बारह, तो हम बारह लिख सकते हैं। अब देख सकते हैं दो दो का गैप है, तो बारह के बाद चौदह आएगा, फिर सोलह आएगा, फिर अट्ठारह आएगा, फिर बीस, बाईस और चौबीस, ये हमारे पास ये चौबीस आ गया। चलो भाई ये भी ठीक है। अब यहाँ से हम देख सकते हैं भाई एफ आई एक्स आई, एक तो है कि हम सीधे एफ आई एक्स आई कर दें तो वो भी थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा गुना। हम क्या करते हैं इसमें पग विचलन विधि लगा लेते हैं, जो कि फार्मूला क्या था हमारे पास, एक्स बराबर में A sigma F I U I गुने में सिग्मा एफ आई गुने में एच, ये पग विचलन विधि थी हमारी। अब इसके अनुसार काम करेंगे तो पहला काम क्या है, यू आई निकालना, ठीक है। अब मैं बताऊं, देखो यू आई में ए किसको मानते थे, ए मानते थे जो बीच में होता था तो ए, उसे ए मान लेते थे। जब भी तुम्हें ऐसे कोई नंबर आ जाए जो मिस हो, नहीं दे रखा हो, तो आपका काम क्या है, उसके सामने वाले को ए मान लो, यानी ये एफ है इसके सामने इसको ए मान लो, इसको ए मान लिया। अब जैसे ही इसको गुना करोगे, यानी अभी देखो क्या है, ए मान लिया, और हमें पता है जिसको ए मानते हैं उसके सामने ज़ीरो होता है, ऊपर माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन और माइनस चार जाता है, और नीचे एक दो आ जाएगा, ठीक है। नॉर्मली जनरली जो क्वेश्चन होता है ना उसमें आप एक किसी को भी मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर सेम आना है, ठीक है। लेकिन एक होता है कि हम जो बीच में लेंगे तो आंसर थोड़ा सा जल्दी, जल्दी निकल सकता है, कैलकुलेशन कम हो जाती है, इसलिए हम इसको बीच में मानते हैं। फिलहाल एफ को हमें गायब करना है, इसलिए उसके सामने ए रखना है, याद रखना, एफ के सामने हमने ए रख लिया।
चलो अब इसको गुना करते हैं, जो हमें वहाँ चाहिए क्या चाहिए, एफ आई यू आई चाहिए। तो यानी सात को चार से करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस आएगा, ठीक है। छः को तीन से करेंगे छः तिया अठारह आएगा, नौ को दो से करेंगे तो नौ दूनी अठारह आएगा, और तेरह को एक से करेंगे माइनस तेरह आएगा। एफ को जीरो से करेंगे तो जीरो आ जाएगा। देखो यहाँ से एफ बचा ही नहीं, एफ खत्म कर दिया, क्यों, उसके सामने भी जीरो ला दी हमने, ठीक है ना। एफ को जीरो से क्या जीरो आ गया, पाँच एकम पाँच आ गया और चार दूनी आठ आ गया, ठीक है। अब मैं इसके नीचे लाइन खींच देता हूँ, ठीक है भाई। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं ये क्या है, ये हमारा सिग्मा एफ आई। इसको जोड़ेंगे तो जोड़ के कितना आ रहा है, तो छः छः बारह तेरह, तेरह और नौ बाईस, बाईस और तीन पच्चीस, पच्चीस और एक, पच्चीस और एक पैंतीस, पैंतीस के बाद चालीस, चवालीस, ये आ रहा है चवालीस प्लस में एफ, ये चीज़ आ रहा है हमारे पास, ठीक है। चलो उसके बाद देखते हैं sigma F I U I की बात करते हैं। इसकी बात करते हैं तो यहाँ कितना आ रहा है, तो आठ पाँच ये तेरह हो रहा है, ये तो हो रहा है हमारे पास तेरह, और इसको जोड़ेंगे तो कितना हो रहा है, तो इसको हम देख सकते हैं भाई अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तीन चौवन, चौंसठ, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ और सतहत्तर, माइनस सतहत्तर ही आ रहा है और ये तेरह आ रहा है। अब सतहत्तर में से तेरह गया कितना बचेगा, तो चार तीन सात चौहत्तर चौंसठ बचेगा, यानी हम कह सकते हैं इसका आंसर आ रहा है माइनस में चौंसठ, ठीक है। ये हमारा इसका आंसर आ गया, ठीक है भाई, ये माइनस में चौंसठ आ गया, यानी हमारे पास sigma F I U I minus चौंसठ आ गया, सिग्मा एफ आई कितना आ गया, इतना आ गया। अब हमें पता है कि माध्य दे रखा है अट्ठारह, यानी हम क्या करेंगे यहाँ पर माध्य की जगह रखेंगे अट्ठारह, ए का मान हमने लिया है बीस, तो इसकी जगह रखेंगे बीस। उसके बाद है sigma F I U I कितना है, माइनस चौंसठ, तो हमने रखा माइनस चौंसठ। एफ आई यू आई कितना है, चवालीस प्लस में एफ है, तो ये आएगा चवालीस प्लस में एफ आएगा, और गुने में एच आ रहा है, एच कितना है इसका अंतरा, अंतर है, अंतर कितने का है, दो का, तो हमने लिखा दो। चलो भाई ठीक है। अब क्या करते हैं, यहाँ हम देख सकते हैं ये पूरा माइनस में ये इसको उठा के इधर ले आते हैं, इधर लाते क्या हो जाएगा, चौंसठ गुने में दो बटे में चौवालीस प्लस में एफ, इसको उठा के उधर लाएंगे तो बीस माइनस में अट्ठारह आएगा। चलो ठीक है। अब यहाँ चौंसठ दूनी क्या होगा, चौंसठ दूनी आएगा एक सौ अट्ठाईस। चलो भाई इसको लिख दिया हमने एक सौ अट्ठाईस बटे में आ रहा है चौवालीस प्लस में एफ बराबर में दो आ रहा है, ठीक है। इसको उठा के इधर गुना कर देंगे, गुना करते कितना हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस बराबर में चवालीस दूनी अट्ठासी आएगा और प्लस में दो एफ आएगा। इस अट्ठासी को इधर लाएंगे तो बचेगा चालीस बराबर में दो एफ आ गया, और यहाँ से एफ का मान कितना आ रहा है, तो बीस आ रहा है। तो हम कह सकते हैं एफ का मान बीस आ रहा है। तो यहाँ पर ये आंसर की बात करें तो यहाँ पर ये एफ का मान कितना आ रहा है, बीस आ रहा है। चलो भाई ठीक है।
तो यहाँ पर हम कह सकते हैं बीस रुपये का जेब खर्च, बीस बच्चे हैं, बीस बच्चे ऐसे हैं जिनका जेब खर्च उन्नीस से इक्कीस रुपये के बीच में है। ठीक है, ये हमारा इसका आंसर आ रहा है। चलो भाई इसको आप नोट कर सकते हो। उसके बाद आते हैं फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगले क्वेश्चन में क्या दे रखा है हमें, इसमें दे रखा है किसी अस्पताल में, ठीक है, किसी अस्पताल में एक डॉक्टर द्वारा तीस महिलाओं की जांच की गई, ठीक है, और उनके हृदय हृदय संपन संपदन जो है, जो बीट है, हार्ट बीट जो होती है, कि प्रति मिनट संख्या नोट करके नीचे दर्शाए दर्शाए अनुसार संक्षिप्त रूप में लिखी गई है। ठीक है, एक उपयुक्त विधि चुनते हुए इन महिलाओं के हृदय संपदन जो है कि प्रति मिनट माध्य संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखो क्या कह रहे हैं, इसमें ये कह रहा है कि डॉक्टर है, उसने भाई औरतें जो थी कुछ तीस औरतें थी, तीस महिलाएं थी, उनका क्या किया, हार्ट बीट जो दिल की धड़कन थी उसको जांचा गया। अब जो दिल की धड़कन जाता जांचा गया भाई कि भाई उनका हार्ट बीट जो है वो पैंसठ से अड़सठ के बीच में, ऐसी कितनी महिलाएं, तो दो महिलाएं जिसका हार्ट बीट इतना है, चार महिलाएं ऐसे हैं जिनका कि इतनी इतना है हार्ट बीट, तीन का इतना है, आठ का चौहत्तर से सत्तर के बीच में, सात का इतना, चार का इतना और दो का इतना, ये हमें दे रखा है। अब निकालना है इसका माध्य। ठीक है, चलो भाई इसमें भी हम बना लेते हैं पहले टेबल। यहाँ पर हम ये खींच लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्या चीज़ है, ये क्या है, वर्ग अंतराल है हमारा, ये वर्ग अंतराल ही है, तो हम इसको लिख सकते हैं सी आई। और ये क्या दे रखा है, ये संख्या दे रखी है और संख्या को हम मानते हैं एफ आई। ठीक है, तो हम यहाँ लिखा हमने ये से लिखा सी आई और ये लिखा एफ आई। चलो ठीक है, सी आई क्या है, पैंसठ से अड़सठ, अड़सठ से इकहत्तर, मतलब तीन तीन के गैप पे चलता जा रहा है। ठीक है भाई, तो हमने स्टार्ट किया ये पैंसठ से अड़सठ, अड़सठ से इकहत्तर, इकहत्तर से चौहत्तर, चौहत्तर से सतहत्तर और सतहत्तर से अस्सी, और आगे बढ़ता हुआ कहाँ जा रहा है, छियासी तक, अस्सी से तिरासी और तिरासी से छियासी। ठीक है भाई, एफ आई में दे रखा है कितना, एफ आई दे रखा है दो चार तीन आठ, दो चार तीन आठ सात चार दो, यही है, दो चार तीन आठ सात चार दो। ठीक है, ये चीज़ हमें दे रखी है।
अब इसका निकालना है हमें माध्य। चलो भाई माध्य निकाल लेते हैं इसका। तो माध्य कैसे निकलेगा? तो माध्य की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमें एक्स आई निकालना ही पड़ेगा, कोई भी विधि लगा लो एक्स आई तो निकालना ही पड़ेगा। तो पहले एक्स आई निकालते हैं, तो इनके बीच की संख्या क्या आ रही है, तो पैंसठ के बाद आता है छियासठ, सड़सठ, अड़सठ, ये तो हम क्या करते हैं पैंसठ और अड़सठ को जोड़ लेते हैं। तो पैंसठ और अड़सठ को अगर मैं जोड़ता हूँ, पैंसठ और अड़सठ को जोड़ा और बटे में दो लगाया, तो यहाँ से हम कर सकते हैं छः छः बारह तेरह, एक सौ तैंतीस बटे में दो आ रहा है। इसको अगर भाग करते हो तो ये आ जाएगा तुम्हारा छियासठ पॉइंट में पाँच आएगा, छियासठ ने छः छः बारह, हाँ ठीक है, छियासठ पॉइंट में पाँच आ जाएगा। बहुत बढ़िया, साठ वो आ गया और छः आ गया, ठीक है, छियासठ पॉइंट में पाँच आ गया। यानी हम इसको लिख सकते हैं क्या, छियासठ पॉइंट में पाँच आ गया। उसके बाद गैप कितने हैं, तीन तीन का गैप है, मतलब छियासठ में तीन जोड़ेंगे तो ये आएगा उनहत्तर पॉइंट में पाँच, फिर तीन जोड़ेंगे बहत्तर पॉइंट में पाँच, फिर तीन जोड़ेंगे पिचहत्तर पॉइंट में पाँच, फिर अठहत्तर पॉइंट में पाँच, फिर इक्यासी पॉइंट में पाँच, फिर तिरासी पॉइंट में पाँच, सॉरी चौरासी पॉइंट में पाँच, ये आ रहा है हमारे पास चौरासी पॉइंट में पाँच। ठीक है भाई, यही चीज़ें हमारे पास आ गई। उसके बाद मैं नीचे की लाइन खींच देता हूँ यहाँ पे। हम्म, अब देखो यहाँ पर क्या है, एक हम आते हैं प्रत्यक्ष विधि पे। प्रत्यक्ष विधि में क्या है, सीधे गुना करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ गुना थोड़ा मुश्किल सा लग रहा है भाई, पॉइंट वाले आ गए, थोड़ा सा मुश्किल आ रहे हैं। तो हम इसमें फिर से ले आएंगे कौन सा, पग विचलन विधि, वही ले आते हैं भाई। इसको मिटाई देते हैं। पग विचलन विधि की बात करें तो फिर से x का मान वही a प्लस में sigma F I U I बटे में सिग्मा एफ आई गुने में एच। ठीक है, ये हमारा पग विचलन विधि का फॉर्मूला हो गया। फिर से हम देखेंगे ए, इसका लिया हमने बीच वाला बिंदु, बीच वाला कौन सा, तो यहाँ पर हम इसको ले सकते हैं, ये आ गया ए। ठीक है, पहले निकालना होता है यू आई, तो यू आई मतलब इसके सामने ज़ीरो, ऊपर माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, डायरेक्ट लिखो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना, यही आएगा ही। नीचे आएगा एक दो तीन आएगा, चलो भाई ये भी ठीक है। फिर यहाँ कर रहे हैं क्या, एफ आई यू आई कर दिया हमने, बहुत बढ़िया। अब इसको क्या करें, एफ आई को यू आई से गुना किया तो भाई कैलकुलेशन से बिल्कुल बच गए। कैसे बच गए, अब देखो कितना आसान हो गया, दो तिया छः हो गया, माइनस छः, चार दूनी में आठ हो गया, तीन एकम तीन हो गया, ज़ीरो हो गया, सात एकम सात हो गया, चार दूनी आठ हो गया और तीन दूनी छः हो गया। इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है हमारा। अब यहाँ पर देखते हैं हमें फॉर्मूले में क्या क्या चाहिए, sigma F I U I चाहिए, तो मैंने लिखा यहाँ पे sigma F I U I लिखा, और ये कितना आ रहा है हमारे पास, तो हम देख पा रहे हैं इसमें छः माइनस छः कट जाएगा, आठ माइनस आठ कट जाएगा, सात में तीन गया चार बचेगा, तो भाई चार लिख दिया हमने बस, बहुत बढ़िया। इसके बाद देखते हैं F I sigma F I की बात करते हैं, तो एफ आई हमें क्वेश्चन में दे रखा था कुछ, भाई तीस महिलाएं थी, मतलब जोड़ तीस ही होगा, जोड़ के देख लेंगे तब भी ये तीस ही आएगा, तो हम तीस लिख लेते हैं।
ठीक है, अब इसको हम फॉर्मूले में डाल देते हैं। फॉर्मूले में क्या आ रहा है, तो अगर मुझे माध्य निकालना है तो फॉर्मूले में ए आ रहा है, ए है कितना, पिचहत्तर पॉइंट में पाँच है, प्लस में एफ आई यू आई कितना है, चार है, तो चार लिख लिया, बटे में सिग्मा एफ आई कितना है, तीस है, तीस लिख लिया, और गुने में एच, एच कितना है, तो इसका अंतर, अंतर आ रहा है हमारा तीन का अंतर है, तो तीन लिख सकते हैं हम। तीन से भाग किया, तीन दाएँ तीस हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर हम देख सकते हैं पिचहत्तर पॉइंट में पाँच, दस से इसको भाग किया तो ये आएगा जीरो पॉइंट चार, और यानी माध्य हमारा निकल रहा है पिचहत्तर पॉइंट में नौ, ये माध्य इसका आंसर आ गया। ठीक है, तो यहाँ बहुत इजीली तरीके से निकाल पा रहे हैं भाई, पग विचलन विधि लगाओ भाई सब, कोई दिक्कत ही नहीं, आराम से मज़े में निकल जाएगा। ठीक है, चलो भाई आप इसको नोट कर सकते हो। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म, तो इसको हम करते हैं क्लियर और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन हमें दे रखा है, किसी फुटकर बाजार में फल विक्रेता पर पेटियों में रखे आम बेच रहा है। चलो भाई अच्छी बात है। इन पेटियों में आमों की संख्या भिन्न भिन्न थी, मतलब कुछ पेटी में ज़्यादा आम थे, कुछ पेटी में कम आम आम थे। ठीक है, पेटियों की संख्या के अनुसार आमों के बंटन निम्नलिखित हैं। यानी कि देखो पंद्रह पेटियां ऐसी थी, देखो पेटियों की संख्या है, पंद्रह पेटियां ऐसी थी जिसमें कि पचास से बावन आम रखे थे, एक सौ दस पेटियां ऐसी थी जिसमें तिरपन से पचपन आम रखे थे, और एक सौ पैंतीस पेटियां ऐसी थी जिसमें छप्पन से अट्ठावन आम रखे थे, और एक सौ पंद्रह पेटियां ऐसी थी जिसमें इतने आम थे और पच्चीस में इतने आम थे। ठीक है, ये चीज़ लिखा हुआ था। ठीक है, अब इसमें कहा है पेटियों में रखे आमों का माध्य ज्ञात कीजिए। अपने माध्य ज्ञात करने की किस आपने किस विधि से किया है वो भी देख लेंगे। ठीक है, लेकिन एक चीज़ इसमें अलग लग रही है। क्या अलग लग रही है? देखो जितने भी पिछले क्वेश्चन किए थे, जैसे देखो पिछला क्वेश्चन हमने किया था तो भाई पैंसठ से अड़सठ था और अगला वाला अड़सठ से स्टार्ट हो रहा था, ये था इकहत्तर, इकहत्तर वाला अगला इकहत्तर से स्टार्ट हो रहा है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे देख रहे हो पचास से बावन और ये बावन से स्टार्ट ना होगा तिरपन से स्टार्ट हो रहा है, यानी बावन और तिरपन के बीच में गैप आ गया। ठीक है, तो भाई ये तो कुछ गड़बड़ है, तो हम इसको पहले मैच करेंगे तभी क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। पहले <coughs> यहाँ पर एक टेबल ड्रॉ किया मैंने, ठीक है, बाकी देखते हैं, बाकी अब ज़रूरत पड़ेगी तो और बना लेंगे। हम्म अब यहाँ पे देख सकते हैं भाई क्या क्या है, पचास से बावन, तिरपन से पचपन, पहले मैं लिख लेता हूँ ये कि कितना है, पचास से बावन है, तिरपन से पचपन है, और छप्पन से अट्ठावन, छप्पन से अट्ठावन है, उनसठ से इकसठ है, और दे रखा है हमें बासठ से चौंसठ है। चलो भाई ये दे रखा है। देखो जब भी ऐसा दिख जाए कि बावन ये मैच नहीं कर रहा है तो हमें क्या करना है, पहले वाली संख्या में से 0.5 घटाना है और दूसरी वाली संख्या में 0.5 जोड़ देना है। कैसे, 50 में से 0 पॉइंट घटाओगे, 50 में से अगर मैं 0.5 घटाऊंगा तो कितना बचेगा, ये उनचास पॉइंट पाँच बचेगा। तो हम इसमें क्या लिखेंगे, पहले वाली संख्या लेंगे उनचास पॉइंट पाँच लिखेंगे, और दूसरी संख्या पहले में से तो घटाना है और दूसरी में जोड़ना है, यानी अगर मैं बावन में जोड़ता हूँ जीरो पॉइंट पाँच तो ये आएगा बावन पॉइंट पाँच, ये आएगा। तो हम इसको लिखेंगे क्या, बावन पॉइंट पाँच लिखेंगे। ठीक है, वही चीज़ यहाँ पे लिखते जा रहे हैं, क्या क्या चीज़ें, बावन, इसमें भी पॉइंट घटाएंगे तो मतलब आ जाएगा बावन पॉइंट पाँच और फिर ये पचपन पॉइंट पाँच आएगा। इसकी बात करें तो ये आ रहा है हमारे पास, इसमें क्या करते हैं, ये बहुत छोटा छोटा सा लिख लिख पा रहे हैं हम, थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ, इस वाली लाइन को मिटा ही देता हूँ, थोड़ा बड़ा हो जाएगा। हम्म, तो यहाँ हम लिख पा रहे हैं कितना, उनचास पॉइंट पाँच और ये बावन पॉइंट पाँच आ रहा है। ठीक है, अगला वाला इसमें पॉइंट फाइव घटाएंगे तो बावन पॉइंट पाँच आएगा और ये आ रहा है पचपन पॉइंट पाँच, और ये कितना है, पचपन पॉइंट पाँच आएगा और ये आ रहा है अट्ठावन पॉइंट पाँच। अगला है अट्ठावन पॉइंट पाँच और ये है इकसठ पॉइंट पाँच। ठीक है, और फिर है इकसठ पॉइंट पाँच से चौंसठ पॉइंट पाँच। चलो भी ये भी ठीक आ गया। तो ये हमारा कितना आ रहा है, ये क्लास इंटरवल सी आई था, लेकिन अब हमने इसको सी आई यहाँ पर बना दिया है। ठीक है, ये हमने इसको सी आई बना दिया क्योंकि ये बावन ये सेम आ रहा है, अब चीज़ सेम आ गई, मतलब अब हम पिछले तरीकों से ही क्वेश्चन कर सकते हैं। तो जब भी ऐसा कुछ आए तो इसको बराबर कर देना आपको। ठीक है, मतलब इन दोनों को मैच करना है, तो अब मैच हो रहा है। कैसे करना है, पॉइंट फाइव घटाना है और पॉइंट फाइव जोड़ना है। ठीक है, चलो भाई उसके बाद क्या क्या दे रखा है, पंद्रह दस पंद्रह एक सौ दस। देखो इसमें ये क्या था आपका, सी आई था और ये एफ आई था, ये चीज़ था। तो अब सी आई उसमें चेंज हो गया है, तो चेंज हो गया तो उसमें हम कह सकते हैं भाई इसमें यहाँ पर सी आई लिख सकते हैं। उसके बाद कितना आएगा, ये एफ आई आएगा, और एफ आई हमें कितना दे रखा है, तो ये है पंद्रह एक सौ दस एक सौ पैंतीस, पंद्रह, एक सौ दस, एक सौ पैंतीस और उसके बाद है हमारे पास एक सौ पंद्रह और पच्चीस, एक सौ पंद्रह और पच्चीस। चलो भाई ठीक है, ये हो गया। उसके बाद आते हैं भाई एफ आई आ गया है। एफ आई के बाद हमें निकालना है क्या, एक्स आई निकालना है, तो एक्स आई निकाल लेते हैं। यहाँ पर बीच में से लाइन खींच दी हमने और <laughs> एक्स आई की बात करते हैं। अब एक्स आई में क्या चीज़ है, देखो उनचास पॉइंट पाँच और बावन पॉइंट पाँच, इन दोनों के बीच में कौन सी चीज़ है, मतलब क्या आएगा, इसका वर्ग चिन्ह क्या आएगा। तो मैं लिख सकता हूँ भाई उनचास पॉइंट पाँच प्लस में बावन पॉइंट पाँच और बटे में दो, इसको जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा एक सौ दो, यानी इक्यावन आ रहा है, ठीक है। तो यानी हम लिख सकते हैं यहाँ पर क्या, इक्यावन। गैप कितने का है, तो तीन तीन का गैप है, तीन तीन का गैप है, तो <clears throat> तीन के गैप में क्या करेंगे हम, तीन तीन जोड़ते जाएंगे। तो उनचास और बावन तीन का मतलब ये आएगा चौवन, और ये आ गया सत्तावन, ये आ गया साठ और ये आ गया तिरसठ। चलो ये एक्स आई भी आ गया। अब इसके अंदर हम देखते हैं भाई ए क्या है, तो ए हम निकालते हैं एक्स आई में, जो बीच वाला होता है उसे ए कहते हैं, तो ये हमारा ए आ जाएगा। उसके सामने लिखा ज़ीरो माइनस एक माइनस दो, एक और दो, ये हमारा क्या आया, यू आई आ गया, ठीक है। चलो भाई यू आई भी तुम्हारा आ गया है, इसको हम मिटा देते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो कि यू आई भी आ चुका है, एक्स आई भी आ चुका है। अब हमें क्या निकालना है, अब निकालना है पग विचलन विधि के लिए एफ आई यू आई निकालना है, ठीक है। चलो ठीक है, करते हैं इसको। तो यहाँ पर मैं एक बना देता हूँ, तो यहाँ पर लेके आते हैं इसको, इसमें से हम्म, यहाँ पर आता है हमारा ये एफ आई यू आई आ गया। चलो ठीक है, हमारे पग विचलन विधि में क्या था, एफ आई यू आई निकालना था, जो कि मैं कह सकता हूँ फार्मूला लिख देता हूँ पहले, जो कि क्या था, ए प्लस में sigma F I U I बटे में सिग्मा एफ आई और गुने में एच, भाई ये वाला हो गया तुम्हारे पास। अब भाई एफ आई यू आई निकाल लेते हैं। एफ आई यू आई कैसे निकलेगा, तो एफ आई पंद्रह दूनी तीस लिख दिया हमने भाई, एक सौ दस एकम एक सौ दस, एक सौ पैंतीस को जीरो से करेंगे जीरो, एक सौ पंद्रह को एक से क्या एक सौ पंद्रह, और पच्चीस दूनी पचास, ये चीज़ हो गया। यहाँ पर हम लिख सकते हैं sigma F I U I, भाई इसका मान निकाल लेते हैं कितना होगा। तो इसके मान की बात करते हैं तो यहाँ से हम देख सकते हैं जो प्लस वाला माइनस में घट जाएगा, एक सौ पंद्रह में से दस गया पाँच बचा, ठीक है, पचपन में से तीस गया तो बचा पच्चीस, यानी यहाँ पच्चीस बच रहे हैं, ठीक है, ये पच्चीस हम बचा सकते हैं। एफ आई की बात करते हैं तो इसमें एफ आई को भी जोड़ लेते हैं, सिग्मा एफ आई कितना आ रहा है, तो यहाँ हम देख सकते हैं भाई पाँच पाँच दस पंद्रह बीस का जीरो हासिल दो, दो तीन चार तीन सात आठ नौ दस का ज़ीरो हासिल दस, ग्यारह बारह तेरह, तेरह सौ आ गया, तेरह सौ ज़्यादा आ गया तो एक मिनट, इसमें कितना आ रहा है भाई, बीस का जीरो हासिल दो, दो और एक तीन चार तीन सात आठ नौ दस, दस का ज़ीरो हासिल एक, और एक के बाद करें एक दो तीन चार, चार, चार सौ आ गया हमारे पास, ठीक है। सिग्मा एफ आई कितना आ गया, चार सौ आ गया, एफ आई यू आई इतना आ गया। चलो भाई ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब इसमें हम माध्य निकालना चाहें तो माध्य कितना आएगा, तो माध्य की बात करें तो ए कितना है हमारे पास, ए है सत्तावन, तो पहले लिखा हमने सत्तावन, ठीक है। उसके बाद क्या चीज़ दे रखा है, एफ आई यू आई कितना दे रखा है, पच्चीस, तो हम इसको लिखेंगे पच्चीस, और एफ आई हमारा निकला है चार सौ, और गुने में एच, एच कितना है इसका अंतर, और अंतर कितना था, अंतर था तीन का, यहाँ देख सकते हैं भाई अंतर तीन का है, तो अंतर तीन लिख लिया हमने, ये भी ठीक है। यहाँ हमने इसको क्या सत्तावन प्लस में पच्चीस या पचहत्तर, या फिर इसको काट देते हैं तो पच्चीस चौके सौ, सोलह पे कट जाएगा ये, तो तीन बटे सोलह आ रहा है, ठीक है। सत्तावन आ गया प्लस में इस तीन को जब सोलह से भाग करेंगे तो कितने में कटेगा ये, तो सोलह दूनी बत्तीस, लगभग ये ज़ीरो पॉइंट एक आठ तक जाएगा, तो यानी हम इसका आंसर लिख सकते हैं सत्तावन पॉइंट एक आठ लिख सकते हैं। ये एक्स का मान हो गया, ये माध्य का मान हो गया, ठीक है। चलो भाई आप इसको नोट कर सकते हो। उसके बाद हम आएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रखा है, निम्नलिखित सारणी किसी मोहल्ले के 25 परिवारों में भोजन पर हुए दैनिक व्यय व्यय को दर्शाता है, ठीक है। भोजन पर भोजन पर दैनिक व्यय था, यानी कि हम कह सकते हैं चार परिवारों में जो भोजन का जो यूज़ हो रहा था वो कितना होता था, दैनिक व्यय जो हो रहा था वो कितना है, चार परिवारों में था सौ से डेढ़ सौ रुपये के हिसाब से होता था। पांच परिवार ऐसे हैं उनका खर्चा कितना है, डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का है। बारह परिवार ऐसे हैं जिसमें दो सौ से ढाई सौ, दो इसमें इतना, तीन है इसमें इतना, ठीक है। अब इसने बोला है इसमें क्या करना है, <coughs> उपयुक्त विधि द्वारा भोजन का माध्य ज्ञात कीजिए। अब इसमें माध्य निकालना है, चलो भाई इसमें माध्य निकाल लेते हैं। इसमें भी इसको करा इरेज और हमने बनाई दोबारा से टेबल, ठीक है। तो ये टेबल हमारे पास बनने जा रही है।
ये चीज़ हो गया, चलो ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम लिख सकते हैं क्या, देखो इसके अंदर ही क्वेश्चन में यहाँ पर ये वर्ग अंतराल दे रखा है, मतलब हमारा सी आई है, ये संख्या है, मतलब ये एफ आई है, ये चीज़ हो जाएगी। चलो ठीक है, तो यानी हमने लिखा यहाँ पर सी आई और ये लिखा एफ आई, ठीक है। वर्ग अंतराल में सौ से डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, दो सौ इस तरह से चलता जा रहा है, तो हम यहाँ लिख देंगे भाई सौ से डेढ़ सौ जा रहा है, डेढ़ सौ से दो सौ जा रहे हैं, दो सौ से ढाई सौ जा रहे हैं, ढाई सौ से तीन सौ जा रहे हैं और तीन सौ से साढ़े तीन सौ जा रहे हैं। चलो ठीक है। एफ आई की बात करें तो एफ आई कितना दे रखा है हमें, चार पाँच बारह दो दो, चार पाँच बारह दो दो। अब देखो इसमें क्या ज़्यादा कैलकुलेशन लग रही है, नहीं लग रही है, तो ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं लग रही तो हम इसको नॉर्मली सॉल्व कर सकते हैं। तो क्या करें, इसको डायरेक्ट मेथड से कर देते हैं, प्रत्यक्ष विधि से। चलो भाई प्रत्यक्ष कर देते हैं। या फिर अगर तुम्हें लग रहा हो कि भाई इसमें से यहाँ से कोई बड़ी संख्या आ जाएगी जिससे गुना करने में दिक्कत, तो हम इसको पग विचलन से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलो पग विचलन से ही कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्या चीज़ है, एफ आई दे रखा है, हम करते हैं एक्स आई पहले, पहले एक्स आई निकाल लेते हैं फिर डिसाइड करेंगे। इसके बीच की संख्या कितनी होगी, तो 125 होगी, अंतर है 50 का, तो ये आएगा 175। इसको करोगे तो कितना आएगा ये 225, ये आएगा 275 और ये आएगा 325। अगर आपको गुना करना अच्छा लग रहा है इन दोनों इनको तो ठीक है, नहीं तो आप यू आई निकाल सकते हो। जैसे कि मैंने इसको ए माना, ए निकाला तो यहाँ पर यू आई आएगा जो कि ज़ीरो माइनस एक माइनस दो एक दो, ये सिंपल हो गया। अब क्या करना है, एक दो से ही गुना करना है, तो चार दूनी आठ, सीधे हम यहाँ निकालेंगे क्या, एफ आई यू आई निकालेंगे। तो चार दूनी आठ, पाँच एकम पाँच, बारह को ज़ीरो से क्या ज़ीरो, दो एकम दो और दो दूनी चार, यह आ गया। अब हम इसमें कह सकते हैं भाई एक लाइन खींची जा सकती है यहाँ पे। हम्म। अब यहाँ पर क्या है, ये करेंगे सिग्मा एफ आई, इसको जोड़ देते हैं तो कितना है, दो दो चार चार आठ दो दस बीस पच्चीस, पच्चीस आ गया, ठीक है। यहाँ की बात करें तो चार दो छः, इसमें से गया माइनस दो माइनस दस बचेगा, मतलब sigma F I U I जो आया है ये आ रहा है माइनस दस, ठीक है। अब पग विचलन विधि का फार्मूला, वो फार्मूला था हमारे पास mean A sigma F I U I बटे में सिग्मा एफ आई गुने में एच, सेम फार्मूले भी चल रहे हैं। ए हमारा कितना है 225, बिल्कुल लिखा है यहाँ पे हमने 225, प्लस में sigma F I U I कितना है माइनस दस, भाई sigma F I U I कितना है माइनस दस, तो इसको लिखा हमने माइनस दस।
बटे में पच्चीस है और गुने में एच, इसका अंतर अंतर कितने का है? तो पचास का अंतर है, तो पचास का अंतर तो पचास लिख दिया। पच्चीस दूनी पचास आ गया, यानी हम कह सकते हैं दो सौ पच्चीस माइनस में बीस आ रहा है और इसको घटाते दो सौ पाँच आ गया, यानी हम कह सकते हैं इसका माध्य कितना आ गया, दो सौ पाँच आ गया। यानी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या कहा जाता है कि भाई जो एवरेज आ रहा है, ठीक है, जो माध्य आ रहा है प्रति परिवारों के का जो खर्च आ रहा है वो कितना आ रहा है, वो आ गया है दो सौ पाँच रुपये। सबका अलग अलग था भाई, चार परिवार एक सौ से डेढ़ सौ रुपये खर्च करते थे, पाँच इतना खर्च करते थे, तो यानी यहाँ औसत जो आ गया है, यानी माध्य जो आ गया वो दो सौ पाँच रुपये आ गया प्रति परिवार का। चलो भाई ठीक है, अब आते हैं इसके बाद इसको नोट कर लीजिए, उसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ जी, तो फिर इस क्वेश्चन में देखो क्या देखा है, वायु में सल्फर डाइऑक्साइड जो वायु है उसमें SO2 की मात्रा की बात कर रहे हैं, उसकी सांद्रता यानी उसकी मात्रा कितनी है, सांद्रता मतलब भाग प्रति मिलियन में, प्रति मिलियन की बात करें कितना उसमें मिलाया गया है, को ज्ञात करने के लिए एक नगर के तीस मोहल्ले मोहल्ले से आंकड़े एकत्रित किए गए हैं। भाई तीस मोहल्ले से आंकड़े एकत्रित कर लिए गए हैं, ठीक है। <coughs> जिसमें आपको आंकड़े ये दिखा दिखाई दे रहे हैं, जो वायु में SO2 के सांद्रता का माध्य ज्ञात करना है, भाई माध्य ज्ञात करना है। अब देखो ये दे रखा है, मतलब ये आपका सी आई है, ये बारंबारता मतलब ये एफ आई है, ठीक है। अगर मैं इसी में यहाँ पे निकालना चाहूँ, इसी में अगर मैं निकालना चाहूँ यहाँ पे कि भाई यहाँ एक्स आई निकाल देते हैं, तो एक्स आई कितना आएगा, तो एक्स आई की बात करें तो इनका बीच का होता है, मतलब जीरो पॉइंट जीरो जीरो से जीरो पॉइंट जीरो फोर, तो इसके बीच में कितना आ जाएगा, तो जीरो पॉइंट जीरो टू आएगा, ठीक है। और अंतर कितना जीरो पॉइंट जीरो फोर का है, तो इसको हम ऐसे ही अंतर को देखते रहेंगे, तो जीरो पॉइंट जीरो छः हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन जीरो हो जाएगा, और जीरो पॉइंट एक चार हो जाएगा, और जीरो पॉइंट एक आठ हो जाएगा, और जीरो पॉइंट दो दो हो जाएगा। ये एक्स आई हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। इनके बीच बीच का आ गया। उसके बाद नेक्स्ट की बात करें तो देखो यहाँ पर क्या है, हमें दिख रहा है पॉइंट में नंबर बढ़ने वाले हैं, लगा लेते हैं पग विचलन विधि, यानी यहाँ पर अगर हम लगाते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये यू आई लिखते हैं और यहाँ पर एफ आई यू आई लिख लेते हैं। तो भाई यू आई की कंडीशन में क्या करेंगे, तो बीच वाले को हमने लगाया ज़ीरो ए, इसके सामने लिखा ज़ीरो, ऊपर माइनस एक माइनस दो और यहाँ एक दो तीन, इस तरह चल रहा है। एफ आई को जैसे हमने गुना किया तो चार दूनी माइनस आठ होगा और नौ एकम नौ होगा, उसके बाद नौ से करा ज़ीरो, दो से करा तो एक, दो एकम दो, चार से क्या तो चार दूनी आठ, और दो से तीन को क्या तो तीन दूनी छः, ये आ रहा है। इसमें हमने निकाला यहाँ पे sigma F I U I, ये कितना आ रहा है, तो हम कर सकते हैं भाई आठ से आठ कैंसिल हो गया, छः दो आठ में से एक गया, माइनस एक बच रहा है, ठीक है। एफ आई की बात करें तो सिग्मा एफ आई निकलेगा हमारा, और वो कितना दे रखा है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, तो इसको जोड़ना पड़ेगा, चार दो छः दो आठ, आठ और चार बारह, बारह में से बारह और अट्ठारह कितना होगा, तीस होगा, तो यहाँ हम कह सकते हैं तीस आ गया, ठीक है। और हमें पग विचलन विधि का फॉर्मूला क्या था हमारे पास, तो था माध्य बराबर में ए होता है, ए कितना हमें दे रखा है, तो ए है हमारा zero point one, zero point one zero है, ठीक है। Sigma F I U I कितना दे रखा है, माइनस एक, तो इसको लिखा हमने माइनस एक, माइनस एक आ गया, ठीक है। और गुने में क्या होता है, एच होता है, तो गुने में एच कर दिया, एच कितना है हमारे पास अंतर, तो जीरो पॉइंट ज़ीरो फोर है। और बटे में क्या था, इसके बटे में होता था सिग्मा एफ आई, मतलब कि तीस आएगा, तो भाई तीस लिख दिया हमने, ठीक है। इस पॉइंट को यहाँ से हटाओगे, इस पॉइंट को जैसे ही हटाओगे तो नीचे क्या लग जाएगा, सौ लग जाएगा। अब चार से सौ को क्या तो पच्चीस आ गया, यानी हम कह सकते हैं इसका कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट वन माइनस में ये पच्चीस या पिचहत्तर, एक बटे बटे में सात सौ पचास ये आ रहा है, ठीक है। और इसको माइनस करके, इसको जैसे हम माइनस करेंगे, यानी इसको भी लिख सकते हैं कितना, इसमें पॉइंट हटाओगे तो नीचे दस लग जाएगा, या फिर सीधे ही हम माइनस कर लेते हैं ज़ीरो पॉइंट एक। अब मुझे बता दीजिए एक बटे में सात सौ पचास कितना होता है, तो इसको हम भाग करना चाहें तो ये आ जाएगा हमारे पास, इसको मैं अगली स्लाइड में कर देता हूँ, यहाँ हमारे पास आ रहा है ज़ीरो पॉइंट, यहाँ आ रहा है ज़ीरो पॉइंट एक में से माइनस करना है एक बटे में सात सौ पचास। तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सात सौ पचास को इधर गुना करेंगे, तो सात सौ पचास को इधर गुना करते कितना हो जाएगा, ये पिचहत्तर माइनस में एक बटे में सात सौ पचास आएगा। यहाँ पर लिख सकते हैं चौहत्तर बटे में सात सौ पचास आ रहा है, ठीक है, ये चीज़ आ गया हमारे पास। अब चौहत्तर को सात सौ पचास से हम भाग कर लेते हैं, तो यहाँ पर हमने लिख दिया चौहत्तर और ये लिख दिया सात सौ पचास, और इस तरह से भाग करेंगे, चौहत्तर हमारा अंदर आएगा, सात सौ पचास बाहर आएगा। चलो ठीक है, अब क्या ये कट रहा है, तो नहीं कट रहा, तो हम क्या करते हैं, पॉइंट लगाया ज़ीरो, क्या अब कट रहा है, अभी भी नहीं कट रहा, क्यों, सात सौ पचास और सात सौ चालीस छोटा अभी भी नहीं हो रहा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक ज़ीरो लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ ज़ीरो लगाते एक और ज़ीरो आ गया। अब किससे करें, तो अब आएगा ये नौ से जाएगा, तो नौ पे जाते हैं तो कितना होगा, नौ जीरो जीरो, नौ पच्चीस पैंतालीस का पाँच हासिल चार, और नौ सत्ते तिरसठ और चार सड़सठ आ जाएगा। चलो भाई सड़सठ लिख दिया हमने, ये ज़ीरो आ रहा है, ये पाँच आ रहा है, ये आ गया छः और ये आ गया ज़ीरो, छः सौ पचास आ गया, ठीक है। पॉइंट लगा हुआ है ही, एक ज़ीरो हम लगा सकते हैं। अब ये करीब जाएगा किस पे, आठ पे जाएगा, भाई आठ पे जाएगा क्योंकि सड़सठ सौ पचास पहले था, पैंसठ सौ आ रखा है, आठ पे जाएगा। तो आपको ज़्यादा भाग नहीं करना, दो डिजिट तक लेके जाओ बहुत है, ठीक है। या फिर ये इसको आप लिख सकते हो क्या, zero point zero nine eight लिख सकते हो, और इसी को हम कह सकते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर ये आंसर हमारा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन हो जाएगा, जो बिल्कुल इसके नज़दीक है। तो हम इसमें कह सकते हैं इसका जो माध्य आ रहा है वो इतना आ रहा है, यानी इस क्वेश्चन में हम देख पा रहे हैं कि भाई यहाँ पर जो माध्य आया है वो कितना आया है, एस ओ टू का सांद्रता का जो माध्य आया है वो कितना है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन आया है, ठीक है। तो आप इसको नोट कर सकते हो। उसके बाद फाइनली इधर ये कैलकुलेशन छोटी सी है, इसको भी नोट करना पड़ेगा, ठीक है। चलो आते हैं फिर इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमें दे रखा है, किसी कक्षा अध्यापिका ने पूरे सत्र के लिए अपनी कक्षा में 40 विद्यार्थियों की अनुपस्थिति निम्नलिखित रूप में रिकॉर्ड की है। भाई कुछ बच्चे अब्सेंट हुआ करते थे, उन अब्सेंट को रिकॉर्ड करके लिखा हुआ है इन्होंने, ठीक है। एक विद्यार्थी जितने दिन अनुपस्थित रहता था उनका माध्य ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो यानी क्वेश्चन में क्या है, दिनों की संख्या, यानी 11 बच्चे ऐसे हैं जो कि जीरो से छः दिन अब्सेंट रहे हैं, ठीक है। दस बच्चे ऐसे हैं जो कि छः से दस दिन अब्सेंट रहे हैं, सात जो है दस से चौदह, चार जो है चौदह से बीस, चार जो है बीस से अट्ठाईस, तीन जो है अट्ठाईस से अड़तीस और एक जो है अड़तीस से चालीस, इतने दिन अब्सेंट रहे हैं, ठीक है। आप किस में हो? इस वाले में बहुत छुट्टियां करते हो, चलो कोई बात नहीं, पढ़ लो बस। तो यहाँ पर देख लो क्या करें, यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि बच्चे अब्सेंट हो रहे हैं। अब इसका निकालना है हमें माध्य, माध्य निकालना है, तो इसको भी हम डाटा बना लेते हैं कि भाई किस तरीके से होगा ये। ये आ गया हमारे पास। अब बोलोगे सर लॉकडाउन है, छुट्टियाँ ही छुट्टियाँ हैं, क्या करना है ना, कोई बात नहीं बेटा, ऑनलाइन में पढ़ो। हम्म, हम्म, हम्म। ये मैंने बता बना दिया टेबल इसका। अब इसमें हम देख सकते हैं, देखो क्या है, ये क्या है, वर्ग अंतराल है। तो वर्ग अंतराल को हम क्या लिखते हैं, तो सी आई लिखते हैं, और जो संख्या दे रखी है उसे क्या लिखते हैं, तो इसे एफ आई लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ये आ गया सी आई, ये आ गया सी आई और ये एफ आई आ गया। अब जो जो संख्या हमें दे रखी है वो लिख देते हैं, जीरो से छः, छः से दस, जीरो से छः, छः से दस, दस से चौदह, चौदह से बीस, दस से चौदह, चौदह से बीस और बीस से अट्ठाईस, अट्ठाईस से अड़तीस, बीस से अट्ठाईस है, अट्ठाईस से अड़तीस है और अड़तीस से चालीस है, अड़तीस से चालीस है। चलो भाई ठीक है। एफ आई में क्या दे रखा है, तो है दस, ग्यारह दस सात चार चार, ग्यारह दस सात चार चार तीन एक, ठीक है।
ठीक है, अब यहाँ पर निकालेंगे पहले एक्स आई, तो एक्स आई में क्या आएगा, इसको छः और जीरो को जोड़ेंगे तीन आ जाएगा, ठीक है, और इसका गैप कितना छः का है तो छः छः बढ़ा देंगे, नहीं गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप देख पा रहे हो कि इसका अंतर जो है अलग अलग है। अंतर अलग कैसे है, जीरो और छः में छः का अंतर है, इसमें चार का अंतर है, इसमें चार का है, इसमें फिर छः का है, इसमें आठ का है, इसमें दो दस का है, इसमें दो ही का है। भाई सबके अंतर अलग है, तो जिस अनुसार अंतर उस अनुसार उस अनुसार में एक्स आई निकालना ही पड़ेगा। तो भाई जीरो और छः, तो जीरो और छः का जोड़ा छः बटे में दो तीन आ गया, ठीक है। दस और छः का क्या होगा, सोलह होगा, सोलह बटे में दो आठ आ जाएगा। ये चौबीस है, चौबीस का आता है बारह, ये चौंतीस है उसका सत्रह आ जाएगा। ये कितना है अड़तालीस, मतलब ये आ जाएगा चौबीस आ जाएगा। और ये है हमारे पास आठ आठ सोलह छियालीस छियासठ छियासठ मतलब तैंतीस आ गया, ठीक है। और ये कितना आ गया, चार तीन सात अठहत्तर मतलब उनतालीस आ गया। चलो भाई ये आ गया। अब ये क्या है, नंबर छोटे हैं, नॉर्मली मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो सीधे हम कर देते हैं भाई किसमें, एफ आई एक्स आई में कर देते हैं। तो ग्यारह तिया तैंतीस हो जाएगा, दस दाएँ अस्सी हो जाएगा, सात को करेंगे सात दाएँ सत्तर, सात दूनी चौदह चौरासी हो जाएगा, ठीक है। सत्रह दूनी चौंतीस दूनी में अड़सठ आ जाएगा। अब चौबीस चौके चार दूनी आठ और चार चौक सोलह, छियानवे आ जाएगा। तैंतीस तिया निन्यानवे आ गया और उनतालीस से कम उनतालीस आ गया। चलो भाई ये चीज़ें आ गई हमारे पास। यहाँ पर हम इसके नीचे एक लाइन खींच देते हैं जिससे हम इसका योग लिख सकें, ठीक है। अब बात करते हैं एफ आई की, तो एफ आई का कितना आ रहा है, तो sigma F I, F I हमारे पास आ रहा है ग्यारह दस इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ, अट्ठाईस आठ आ जाएगा छत्तीस, सैंतीस और तीन चालीस, मतलब एफ आई तो हमारा चालीस आ गया, ठीक है। अब इनको जोड़ लेते हैं, इनको जोड़ेंगे तो कितना होगा, नौ नौ अट्ठारह, अट्ठारह और छः चौबीस, चौबीस और आठ बत्तीस, बत्तीस और चार छत्तीस, छत्तीस और तीन, छत्तीस और तीन उनतालीस हो जाएगा, का नौ हासिल तीन हो जाएगा। तो तीन तीन छः, आठ छः चौदह, चौदह और आठ बाईस, बाईस छः अट्ठाईस, अट्ठाईस और नौ ये हो जाएगा सैंतीस, सैंतीस और नौ छियालीस और छियालीस और तीन, छियालीस और तीन आ गया उनतालीस, चार सौ निन्यानवे आ गया। चलो भाई ठीक है, तो ये हमारा ठीक था ना, नौ नौ अट्ठारह, अठारह और छः चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस, अट्ठाईस और आठ, अट्ठाईस और आठ हो गया छत्तीस, तीन उनतालीस, ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये आ गया। अब हम इसको डायरेक्ट मेथड से कर रहे हैं, ठीक है ना, प्रत्यक्ष विधि से कर रहे हैं। तो प्रत्यक्ष विधि में क्या था, तो उसमें हमारे पास आ रहा था sigma F I X I बटे में सिग्मा एफ आई, यही था। Sigma F I X I में क्या करेंगे, तो भाई यहाँ पर चार सौ निन्यानवे लिखा है तो चार सौ निन्यानवे लिख देते हैं यहाँ पे। और सिग्मा एफ आई में क्या दे रखा है, तो चालीस दे रखा है तो चालीस लिख देते हैं। तो भाई चालीस लिख दिया हमने। इसको अगर हम भाग करते हैं तो कितना आ रहा है ये, तो ये पॉइंट में आ जाएगा चार दूनी बारह आ जाएगा ये, ठीक है, और चार चौक सोलह, तीन बचा, ये आ गया तुम्हारे पास। इसका माध्य आ गया है बारह पॉइंट चार सात पाँच, ठीक है, इसको आप भाग करोगे ये आंसर आ जाएगा। तो आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि भाई यहाँ पर जो विद्यार्थियों की संख्या थी पर स्टूडेंट, हर एक विद्यार्थी कितनी छुट्टी मानता है, मारता है, इसका एवरेज क्या है, मतलब माध्य क्या है इसका। तो माध्य हमने निकाल दिया, प्रत्येक बच्चा जो है वो बारह पॉइंट चार सात पाँच इतनी छुट्टियाँ मारता है, ठीक है। तो ये इसका माध्य आ गया और हमें यही निकालना था कि भाई एक विद्यार्थी जितने दिन अनुपस्थित रहता है उसका माध्य ज्ञात कीजिए, तो हमारा वही आया बारह पॉइंट चार सात पाँच, ठीक है। तो आप इसको नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और उसके बाद हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे। हम्म। अगले क्वेश्चन की बात करें तो इसमें लिखा है निम्नलिखित सारणी 35 नगरों के साक्षरता दर प्रतिशत में दर्शाती है। भाई 35 नगर को उन्होंने देखा और उनकी साक्षरता दर कौन कितना पढ़ा लिखा है उसको देखा गया है, ठीक है। अब माध्य साक्षरता दर ज्ञात करना है, माध्य निकालना है। अब देखो इसमें क्या है कि तीन नगर ऐसे हैं जिसमें साक्षरता दर 45 से 55 परसेंट है, दस ऐसे हैं जो 55 से पैंसठ है, ग्यारह ऐसे हैं जो पैंसठ से पचहत्तर, आठ जो है पिचहत्तर से पिचासी और तीन जो है पिचासी से पंचानवे परसेंट है। भाई इतने परसेंट जो है वो साक्षर हैं, ये डाटा दिया हुआ है हमें। अब इसका निकालना है माध्य, चलो भाई माध्य निकालना है तो फिर से हम टेबल बनाते हैं इसमें। फिर से हमने ये टेबल बना दी है जिसमें हम कर पा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ हम देख पा रहे हैं ये क्या साक्षरता दर है, क्या है वर्ग अंतराल, मतलब हम इसको लिखेंगे सी आई। ये कितने संख्या है तो ये आ जाएगा हमारा एफ आई, ठीक है। चलो भाई यहाँ पर भी हम वही चीज़ कर लेते हैं, ये हमारा आ गया सी आई और ये आ गया एफ आई। अब कितना कितना दे रखा है, पैंतालीस से पचपन, पचपन से पैंसठ, इस तरह से चलता जा रहा है। मतलब ये आ गया पैंतालीस से पचपन, पचपन से पैंसठ, पैंसठ से पिचहत्तर, पिचहत्तर से पिचासी और पिचासी से पंचानवे, ये हमें दे रखा है सी आई, ठीक है। ये पिचासी से पंचानवे तक दे रखा है, ठीक है। अब इसमें क्या क्या दे रखा है, एफ आई कितना दे रखा है, तीन दस ग्यारह आठ, मतलब तीन दस ग्यारह आठ और तीन, ये चीज़ हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें भी मैं लिख सकता हूँ, ये चीज़ खींच देता हूँ, ड्रॉ कर देता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पर यहाँ पर एक्स आई देखते हैं भाई, एक्स आई कितना आ रहा है, तो हम इसको जोड़ते हैं भाई, पैंतालीस और पचपन जोड़ोगे सौ, सौ बटे में दो पचास, मतलब इसका आधा कितना है पचास है। पाँच पाँच का दस दस का गैप है तो हम दस दस बढ़ाते जाते हैं, देखो गैप सेम है तो हम बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पचास के बाद साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, ठीक है। इसके बाद देखो क्या करते हैं भाई, कैलकुलेशन हो रही है, ज़्यादा बढ़ रही है तो बढ़ तो नहीं रही है, चलो हम डायरेक्ट मेथड से कर देते हैं, इसमें भी कैलकुलेशन वैसे थोड़ी ज़्यादा होती है। चलो यू आई वाला ठीक रहेगा, यही सबसे बेस्ट है। हम क्या करते हैं, इसमें बीच वाले को लिया, इसको ले लिया ए, इसके सामने ज़ीरो, ऊपर माइनस एक, माइनस दो, नीचे यहाँ पर एक और दो, ये हो गया। तीन दूनी छः, यानी हमने क्या है यहाँ पर एफ आई यू आई, यानी तीन दूनी छः यानी माइनस छः पे आ गए, दस एकम दस यानी माइनस दस पे आ गए, ग्यारह को जीरो से करेंगे तो ग्यारह आ जाएगा, आठ को एक से करेंगे तो आठ एकम, ग्यारह को जीरो से करेंगे जीरो ही आएगा, ग्यारह नहीं आएगा। उसके बाद आठ को एक से करेंगे तो आठ आएगा, और तीन को दो से करेंगे तो छः आएगा। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब हमें क्या करना है, हम कर रहे हैं पग विचलन विधि, जिसका फॉर्मूला क्या था, इसका फॉर्मूला था ए प्लस में sigma F I U I बटे में सिग्मा एफ आई गुने में एच। बेटा फॉर्मूले बिल्कुल याद होने चाहिए, अब तो शायद याद हो गए होंगे, इतनी, इतना आप देख लोगे तो बिल्कुल याद हो जाएगा। उसके बाद आपको प्रैक्टिस करना ज़रूरी है, प्रैक्टिस नहीं करोगे तो कैलकुलेशन स्पीड नहीं बढ़ेगी, ठीक है। आप लगे रहोगे लगे रहोगे, लगे, ये ऐसा नहीं करना, आपको कैलकुलेशन बढ़ानी है और कैलकुलेटर का यूज़ तो बिल्कुल नहीं करना है इसमें, ठीक है। आप खुद से करोगे तो आपकी कैलकुलेशन स्पीड अपने आप बढ़ती जाएगी। चलो हम यहाँ देख लेते हैं, यहाँ हमारा पग विचलन विधि का फॉर्मूला हो गया A plus sigma F I U I बटे में सिग्मा एफ आई गुने में एच आ गया। चलो ठीक है, अब देखते हैं पहले इसमें क्या सिग्मा एफ आई चाहिए तो उसको यहाँ लिखते हैं, जोड़ो भाई कितना आ रहा है, तो तीन दस तीन तेरह, तेरह और ग्यारह कितना होगा, तो ये आ जाएगा चौबीस, चौबीस और आठ बत्तीस, बत्तीस और तीन पैंतीस। चलो भाई पैंतीस आ गया, बहुत अच्छी बात है। यहाँ की बात करें तो छः से छः कट गया, दस में से आठ गया, दो बचा, यानी हम कह सकते हैं sigma F I U I कितना आ गया, तो ये आ गया हमारे पास माइनस दो, ठीक है। एच कितना है यहाँ पर, एच यहाँ पर दस का है, चलो भाई इसमें पुट कर देते हैं। तो माध्य हम निकालने में ए कितना आया था हमारे पास, ए आया सत्तर, प्लस में sigma F I U I कितना है, तो ये हमारे पास है माइनस टू, तो माइनस टू लिख देते हैं, बटे में सिग्मा एफ आई पैंतीस है और गुने में एच कितना है तो दस है, ये चीज़ हो गया। अब हम इसको काटते हैं तो पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस, यानी हम कह सकते हैं ये आ रहा है सत्तर माइनस में चार बटे में सात आ रहा है, ठीक है भाई। अब इसमें क्या कह सकते हैं भाई, सत्तर में से इसको घटाएंगे तो सात या इक्कीस, सात पंचे पैंतीस, मतलब ज़ीरो पॉइंट पाँच सात, ये चीज़ आ रहा है आपके पास, ठीक है। इसको जैसे आप भाग करोगे जीरो पॉइंट पाँच सात आ जाएगा और माइनस करते के साथ आ रहा है हमारे पास sixty nine point four three, ये आपका इसका माध्य आ गया।
ठीक है, तो आपने इसका माध्य निकाल लिया। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं कि भाई इसका माध्य जो आ रहा है, ठीक है, ये जो साक्षरता दर का माध्य माध्य जो आ रहा है, तो माध्य कितना आ रहा है, तो हम इसमें देख पा रहे हैं कि प्रत्येक नगर का माध्य आ रहा है सड़सठ पॉइंट चार तीन, यानी एवरेज जो आ रहा है, ठीक है, एवरेज जो आ रहा है प्रत्येक नगर का वो सड़सठ पॉइंट चार तीन प्रतिशत है साक्षरता दर। ठीक है, चलो आप इसको नोट कर सकते हैं। उसके बाद फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, तो यहाँ पर हम आते हैं, हाँ, तो यहाँ हमारी ये प्रश्नावली हो जाती है ख़त्म। तो हमने बेसिकली क्या क्या पढ़ा, तो हमने इसमें देखे माध्य निकालने के तीन मेन फॉर्मूले पढ़े। क्या थे? एक था आपका प्रत्यक्ष विधि, एक था कल्पित विधि और एक था पग विचलन विधि। इन तीनों से हमने क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं कि कौन सा क्वेश्चन किस तरह से ईजी सॉल्व हो सकता है, वो आप पे डिपेंड करता है आप कौन से क्वेश्चन को चुनेंगे। तो मैंने आपको जस्ट बताया था कि जिसमें आपको दिखे कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा है उसमें आ जाओ पग विचलन विधि पे, और जिसमें लगे भाई बहुत कम नंबर्स दे रखे हैं, नॉर्मली हो सकता है, तो उसमें आप प्रत्यक्ष विधि से कर सकते हो, और बाकी बीच में जो कल्पित विधि है उसका यूज़ कहीं भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ठीक है ना, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितनी प्रैक्टिस किस फॉर्मूले से कर रहे हो। ठीक है, चलो ठीक है। बाकी मैं आपको बताना चाहता हूँ मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन मिलती है। तो आपको अगर कोई भी वीडियो देखनी है, जैसे कि कोई भी क्लास के होते हैं, नाइन्थ का, टेंथ का, इलेवंथ, के जी से लेकर ट्वेल्थ तक कोई भी क्लास होती है, आप यहाँ, आपको यहाँ पर सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, तो आपको जाना पड़ेगा मैग्नेट, मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट पे। उस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस दिखेगा। ठीक है, यहाँ पर आप चुन सकते हो कोई भी क्लास जो आपके, आपको सुटेबल लगे। जैसे कि आप अभी पढ़ रहे हैं hindi medium के, तो आप hindi medium पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, और क्लिक करते के साथ आपको कुछ ऐसा दिखेगा जिसमें मैं आपको दिख जाऊँगा। यहाँ पर आप वॉच नाउ पे क्लिक करोगे, वॉच नाउ पे क्लिक करते हमारे सारे लेक्चर सामने आ जाएंगे, और जो भी आपको पढ़ना, पढ़ना है उस पर आप क्लिक करोगे। क्लिक करते के साथ आपके सामने ये ऐसा वीडियो स्टार्ट हो जाएगा, जिससे आप बहुत ही ईजिली, आपको कहीं ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि वीडियोस कहाँ रखिए कहाँ रखिए। यहाँ पे बिल्कुल प्लेलिस्ट बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से लगे हुए हैं। ऐसे ही आप अपने फ्रेंड्स में, फ्रेंड सर्कल में या फिर रिलेटिव्स में कोई और क्लास के बच्चे हैं उनको भी सजेस्ट कर सकते हो, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर केजी से ट्वेल्थ तक के हर क्लास के हर सब्जेक्ट की क्लासेस आपको मिल जाएगी। ठीक है, बाकी मैं आपको बताना चाहता हूँ magnet brain hindi medium भी आपका स्टार्ट है, जो कि सिक्स से ट्वेल्थ तक है, ट्वेल्थ तक है, हंड्रेड परसेंट फ्री है। ठीक है, जो कि आप अपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव्स में इसको भी सजेस्ट कर सकते हैं, जो कि आप वो hindi medium का भी फ़ायदा उठा सकते हैं। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर आप करते रहिए। Okay, bye, thank you.